हेलो एवरिवन स्वागत है आपका मेरी competitive math की class में मैं राजकुमार और आप देख रहें online classes बाइपरिया आज के इस वीडियो में हम previous class में discuss किये topic के questions को solve करेंगे और work mode यानि square view और square यानि work के इस topic को और बहतरी तरीके से सिखेंगे प्रीवेस वीडियो में मैंने बताया हुआ है कि अगर आपको किसी भी number का अगर आपको वर्मूल निकालना है तो आप उसको दो method से निकाल सकते एक factor method और दूसरा है division method तो division method पे किस type question पुछा जाता है है एक वीडियो में कि आपको क्या question दिया हुआ है आप इसको pause करके try करें और अपना comment box में बताइए कि इसका answer क्या होगा तो मैं इसको आपको solve करके बताता हूँ तो आप ऐसे question को solve करने के लिए आप देख सकते हैं कि जितना भी number दिया हुआ है वो सब perfect square में दिया हुआ है तो आप इस condition में क्या करेंगे जिए कि आप decimal भूल जाएगे decimal है ऐसा आपको भूल जाना है तो आपको पहला क्या दिया है 324 तो 324 का square root क्या होता है यानि मर्गमूल क्या होता है? 18 होता है ठीक है? नेक्स्ट दिया है 81 81 के क्या होता है? 9 होता है नेक्स्ट क्या दिया है? 4, 6, 2, 8 इसका होता है 68 ओके? नेक्स्ट 1, 5, 6, 2, 5 इसका क्या होता है? 125 होता है ठीक है? decimal हम इन दिमार में लखना है हमको इसको full number यानि पूर्ण संख्या मान के करने 2, 8, 9 का कितने का होता है 17 का होता है next हमारा क्या है 7, 2, 9 ये 27 का होता है next 64 इस कितना होता है 8 का होता है ठीक है अब इसे हम solve करेंगे तो 9, 3 जा जाएगा ये 17, 4 जाएगा ओके ये हमारा क्या होगा 2 टाइमस जाएगा ये हमारा क्या होगा 9 टाइमस जाएगा ये हमारा 3 टाइमस जाएगा तो हमारे पास क्या बच्छा 3 divided by 124 और जब आप इसको solve करेंगे तो ये 0.024 आएगा ओके यानि हमारा answer C is correct answer आप 3 को 125 से जब दिवाइड करेंगे तो 0.024 आएगा तो इसमें देखना आप देखें आप सोच रहें कि decimal कहा गया तो आप देख सकते हैं कि जो decimal उपर पे जो decimal दिया हुआ है और नीचे पे जो decimal दिया हुआ है उनको कितने अंक के बाद दिया हुआ है उपर भी 9 के बाद दिया हुआ है और नीचे भी 9 के बाद दिया हुआ है तो जब हम decimal अटाएंगे तो 10 to power 9 उधर आएगा 10 to power 9 नीचे आएगा और वो कटके 1 हो जाएगा तो जब हमारे decimal जो numbers दिये हुए है तो जब हमारे decimal के बाद कितने अंक है अगर दोनों में same रहते हैं तो उस condition में हमें उस चीज़ को ध्यान नहीं देना है चलिए next देखते है 0.1 का whole square तो आप question देखते रहे हैं कि मुझे पढ़ने की जरूत नहीं था कि आपका time waste ना हो तो ऐसे question का जो answer है देखे इसका भी 10 आएगा तो ऐसे condition में क्या होगा आप देख सकते हैं यहां पर one दिया हुआ है और नीचे में two दिया हुआ है ठीक है इसको थोड़ा मैं बढ़ा कर लेता हूँ तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझने आएगा तो आपको यहां पर decimal one के बाद दिया हुआ है यहां पर decimal one के बाद दिया हुआ है यहां पर decimal two के बाद दिया हुआ है यहां decimal two के बाद दिया हुआ है यहां three के बाद यहां four के बाद यहां one यहां two तो आप देख रहें difference क्या है one का तो जब difference one का decimal में है तो इसका answer ten आएगा अगर difference 2 का होता तो answer 100 आता same as आप इस question में देखेगा तो इसमें भी 10 आएगा क्योंकि difference क्या है 2, 3, 1 का difference 2, 3, 1 का difference, 3, 4, 1 का difference 10 इसका long method भी आप देख सकते हैं उसको आप खुछ से try करिए इसका long method comment box में बताइए कि आप क्या उस long method से इसको solve कर पाए हैं मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि long method में क्या करना है decimal हटाके आपको इसको जैसे दिया है 0.03 तो इसको हम लिख सकते हैं 3 by 100 का whole square ऐसे ही 0.21 को हम लिख सकते हैं 2, 1 divided by 100 का whole square ठीक है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर maximum 3 है यहाँ पर maximum 4 है ठीक है तो इसको oxide कर लेते हैं ठीक है maximum 3 है ठीक है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जब 3 है तो इसको जब 3 को square करते हैं यानि 10 के power 3 को हम जब square करेंगे तो 10 के power 6 हो जाएगा ओके और यहाँ पर क्या है 1 upon है और यहाँ पर नीचे वाले में क्या आएगा 1 upon 10 के power 8 क्योंकि maximum power maximum decimal के बाद कितना है 4 के बाद है यह बलत के क्या हो जाएगा 10 के power 8 divided by 10 के power 6 यहाँ से गाएगा यह 10 का square आएगा और यह किसमें है root में यह हमारा 10 आजाएगा तो इसका भी answer 10 आजाएगा आपको ठीक है तो आई होप आप understand कर गए हो कि कि इसको कैसे करना है long method में भी आप try कर सकते हैं मैंने और रड़ी बताया हुआ है previous video में वो वीडियो आप जाके देखे तब आके यहाँ पर question और अच्छे से solve करते हैं कोई भी question आपको मैं दे रहा हूँ पहले आप खुद इसको pause करिए try करिए और उसके बाद इसका solution देखे क्या आप खुद कर पा रहे हैं आपके क्या वो topic clear है तो आप और अच्छा आपकी तयारी हो जाएगी ठीक है अगर decimal के बाद 2 cut difference होता decimal में तो hundred होता तीन का होता तो thousand होता ठीक है चले हमारा eighth question है 1901 यानी 1901 में क्या जोड़े कि यह पूर्ड वर्ग बन जाए इसमें हम क्या जोड़े कि यह पूर्ड वर्ग बन जाए तो देखें 19 इसको हम division method से लगाएंगे ठीक है यह pairing कर लेते हैं आप देखें 4 4 16 5 5 25 तो हम 4 ले लेंगे 4 4 यह 16 यह 3 हो जाएगा हमारा 01 और 4 और 4 8 हो जाएगा फिर से 4 टाइम जाएगा यह कितना हो जाएगा हमारा 3 36 ठीक है यह minus 35 आ गया इसका मतलब है कि 1901 में अगर हम 35 एड़ कर दे तो यह हो जाएगा 36 और यह हमारा पूड वर्ग बन जाएगा ओके आपको यह समझ में आ गया होगा कि जब हमें जोड निकाला होगा तो हमेशा जादा निकालेगे ठीक है कि क्या जोडने पर हमें माने वर्ग मिलेगा तो हम हमेशा ये नमबर जादा लेकर आएगा और जब भटाने के बात आएगे तो ये नमबर हम कम लेकर आएगे next question में हम इसको देख सकते हैं चलिए next देख लेते हैं 21600 में किस संख्या से गुना करेगी या पूड वर्ग बन जाए तो हुना की condition में हम लोग factor method यूज करते हैं तो factor method इसको हम factor कर लेगे 21600 ठीक है अब आप देखिए इसको हम इसको और sort करना अगर चाहें तो देखिए हम इसको क्या लिख सकते हैं 216 into 100 ठीक है तो अभी हम 216 का है factor करेंगे तो 216 का जा हम factor करेंगे तो क्या आएगा हमारा 108 54 27 9 3 आप देख सकते हैं कि 2 का पेर यहां पे बन गया यहां पे 3 का बन गया और यह 2 और यह 3 बच गया तो यानि हमको इसे 2 एक 2 दे देना है और एक 3 देना है यानि अगर हम इसे 6 से multiply करें तो यहां पूड वर्ग बन जाएगी 216 को 00 को अगर हम 6 से multiply करें तो यहां पूड वर्ग बन जाएगी इसको आप समझ गया होंगे चलिए next देखते हैं 6155 में क्या घटाया जाए कि यहां पूड वर्ग बन जाए चलिए इसको भी हम division method से solve करेंगे 6155 में क्या घटाया है कि यहां पूड वर्ग बन जाए ठीक है पेरिंग कर लेते हैं ठीक है तो यह हमारा 7 749 8 8 64 तो 7 टायम ही जाएगा 7 यह 49 हो जाएगा यहां पे 12 हो जाएगा हमारा यह 14 हो जाएगा यह 5 और यह 5 अब हमें यहां पे ऐसे नंबर से multiply करना है कि 1255 से ज्यादा नामने पाए कम ही रहे तो इसको हम पहले 7 से try कर लेते हैं ठीक है तो आप इसको देख सकते हैं यह हमारा क्या हो जाएगा 15 यह 6 हो जाएगा यह 2 हो जाएगा यह 1 हो जाएगा ठीक है यह 2 हो जाएगा तो आप देख सकते हैं 226 ILE कितने टाइम्स जाएगा यह 8 टाइम्स जाएगा चलिए हम एक टाइम इसको कर लेते हैं ठीक है यहां पर 8 लिख लेते हैं 8, 8, 64 हो जाएगा हमारे हासिल 6 आएगा 8, 4, 32, 38 हो जाएगा हासिल 3 हो जाएगा 8, 99, 8, 3, 11 यह हमारा क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा 15 में इसे आठ गए 6, 155 में अगर हम 71 सब्ट्राइट करने तो वह उड़ बन जाएगा यहांनी एक सट सो पच्पन में अगर हम 71 से 71 सब्ट्राइट कर दे तो वह उड़ बन जाएगा तो ऐसे कुस्चन आप आसानी से कर सकते हैं अगर आपका कॉंसेट क्लियर होगा तो आप यहांसे कुस्चन बहुत ही आसानी से कर सकते हैं चलिए नेक्स्ट क्या हुआ है तो ऐसे कुस्चन करने के लिए मेरी एक ट्रिक मैंने सोची है कि आपको इस नंबर पर फोकस करना है आप देख सकते ही यह 10 है तो 10 के nearest square क्या हो सकता है तो 10 के nearest square यह तो 9 हो सकता है और यह तो 16 हो सकता है तो 9 किस condition में होगा अगर यहां पर minus होता तो 9 होने के chances रहते और यहां पर plus है तो यह 16 होने के chances बहुत ज़्यादा है तो जहां हम 16 का under root निकालते हैं तो यह 4 आता है तो इसका answer क्या होगा 4 होगा तो आप ऐसे भी कर सकते हैं ऐसे भी आपको इस question का जवाब आसानी से मिल सकता है प्रिंक के method से मिल सकता है कि आप ऐसे question को कैसे solve करें तो पहले number को आप focus कर लिजे तो आप यहां पर देखें कि 10 दिया हुआ है तो अगर 10 के आजपास square क्या हो सकता है 9 हो सकता है 16 हो सकता है तो 9 किस condition 9 तो होगा ने क्योंकि 10 यहां पर already positive है तो add ही होगा तो 16 होने के chances ज्यादा है तो इनका जब sum 16 आएगा तो उसका जब square room निकालेंगे तो यह 4 आएगा यह मैंने maximum question में यह मैंने trick यूज की है और maximum question में मैंने देखा है कि इस condition में ज़्यादा तर यही trick follow होती है आराम से इससे answer निकल आता है अगर आपको और लग रहा है कि नहीं यह नहीं हो सकता है तो आप इस number पर भी focus कर सकते हैं आप देख सकते हैं कि 25 है ठीक है तो यह maximum किसके पास जा सकता है यह 5 के पास जा सकता है ठीक है यह 5 का दिया हुआ है तो यह तो 6 होगा और अगर यह 6 का होगा तो 6 और 10 आइडों के 16 हो जाएगा उसका root 4 हो सकता है तो आप दो number तक भी अगर आप इस question को देखेंगे तो definitely आपको इसका answer within second मिल जाएगा आप पूरा कुल करने की आप सकता आपको नहीं पड़ेगी तो I hope आपको square और square root के question को अच्छे से solve करना आगया होगा और मैंने बहुत ही असान तरीके से यह सब question बताये हैं आप simple है आप previous video भी जरूर देखें और यह part 2 है इसको भी देखें अगर आपने previous video नहीं देखा है तो उसको जरूर से जरूर देखें तभी आप इस part 2 को समझ पाएंगे तो अगर आपको यह video पसंद आया है तो इसको like करें share करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को share करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस video को पहुचा है ताकि वह बहुत वह अपने studies में इसको use कर सके और प्रफॉर्म कर सके अपने exam में और अगर आप channel पर नए आए तो इसको subscribe करें और bell icon ज़रूर दबाए ताकि आपको latest videos की notification मिल जाया नेक्स वीडियो में फिर से एक दमाकेदार वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद